सो हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। तो आज का ये रिएक्शन वीडियो होने वाला है डब्बा के ऊपर। तो आप सब लोगों ने डब्बा का बर्थडे का व्लॉग देख लिया, काफ़ी लोगों को अच्छा भी लगा तो काफ़ी लोगों ने उसमें कमियां भी निकाली। तो कुछ कमियां थी जो कि मुझे भी नज़र आई और वो क्या थी वो मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले तो इनके घर में जो है ना कंटेंट की मारा मारी है। आप सबको पता है कि जब भी कुछ ऐसा ओकेज़न होता है तो होड़ मच जाती है कि सबसे पहले व्लॉग कौन डालेगा, क्या मैडम डालेंगी, क्या जनाब डालेंगे या फिर ये जो है डब्बा डालेंगी। तो ऐसा ही कुछ हुआ, जिस दिन बर्थडे था उस दिन सबसे पहले व्लॉग जो है मैडम ने डाल दिया। अब डब्बा को हो गई टेंशन कि अरे ये क्या, भाभी ने तो मेरा व्लॉग था, एक्चुअली मेरा कंटेंट था और भाभी ने जो है व्लॉग डाल दिया, ये तो बड़ी गलत बात है भाई, डब्बा के साथ नाइंसाफ़ी हुई है इसमें। लेकिन जैसे ही भाभी ने डाला उसके थोड़ी देर बाद तुरंत जो है डब्बा ने अपना व्लॉग डाल दिया। अच्छा, डब्बा ने व्लॉग डाल दिया, रह गए जनाब। तो जनाब को भी लगा यार मैं अभी झलक दिखला जा में जा रहा हूँ तो सबसे ज़्यादा जो है मुझे वोट भी चाहिए, हर चीज़ चाहिए, लोग मुझे नोटिस करते हैं, तो मैं कैसे पीछे रह गया। तो डब्बा के एक घंटे बाद जो है जनाब ने अपना व्लॉग डाल दिया। तो ये तो हुई कंटेंट की मारामारी। आप सबको पता है कि कंटेंट एक है लेकिन डालना तीनों लोगों ने है। अच्छा, बात करें बर्थडे की, तो बर्थडे जब फ़नी ने पूरा ऑर्गेनाइज़ किया, आपको पता है कि जो नया फ्लैट लिया है डब्बा ने, वहाँ पे इनका बर्थडे सेलिब्रेट हुआ था। तो एक बात बताओ यार, इनके हस्बैंड ने इतना कुछ किया अपनी वाइफ के लिए, सरप्राइज़ रखा, सब कुछ रखा, लेकिन जब केक कट का टाइम आया ना तो सबसे पहले जो है वहाँ पे मैडम जाके खड़ी हो गई। मतलब ऐसा लगता है जैसे ना हर चीज़ में उन्हें फेम चाहिए, हर हर चीज़ में सबसे आगे उन्हें होना है। कहीं भी फ़ोटोशूट हो रहा है, कहीं भी कुछ भी अगर आ, कुछ अलग से मतलब उनको प्रायोरिटी चाहिए, हर चीज़ उन्हें चाहिए। तो वही उन्होंने किया, जब केक कट हो रहा था तो जाके वो वहाँ खड़ी हो गई और साइड में जो है फ़न्नी खड़े थे। लेकिन जैसे ही केक कट किया तो सबसे पहले जो है उसका हक बनता था कि अपने हस्बैंड को खिलाए, लेकिन नहीं, सबसे लास्ट में जो है फ़न्नी को उसने केक खिलाया। पहले पहले अपनी पूरी फैमिली को खिलाया, उसके बाद जो है फ़न्नी का नंबर आया था। अच्छा, इनके व्लॉग देखने से एक चीज़ मुझे ऐसा लगती है कि ये बाकी सब लोग जो है बनावटी जो है दिखते हैं, लेकिन फ़न्नी जो है ना जैसा है वो वैसा ही दिखता है। वो जो है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जिसको कहते हैं बनावटी बनावटी दिखाना अपने आप को, तो वो मुझे ऐसा नहीं लगता। जो उसके मन में होता है ना एक्चुअली वो वही बोलता है। तो मैं एक बात कहूँ कि डब्बा का जो व्लॉग होता है ना, कहीं ना कहीं इंटरेस्टिंग भी फ़न्नी की वजह से होता है। फिर बात करें गिफ्ट्स की, तो सबने गिफ्ट्स दिए, तो वहीं पे उनके पापा ने भी गिफ्ट दिया, उन्हें नोज़ पिन मिली गोल्ड की। तो वैसे ही आपको पता है डब्बा कितना लालची है कि जैसे ही पापा ने दिया, खुशू क्या ज़रूरत थी, क्या ज़रूरत थी देने की। फिर बोली कि अरे मुझे तो चाहिए थी ना नोज़ पिन, ये वो ऐसा करके उसने पापा से ले लिया। लेकिन जब उसके पापा ने उसे ग्रीटिंग दिया तो कहीं ना कहीं होता है ना, एक बाप बेटी का लगाव होता है आपस में, कितना प्यार होता है, एक बहुत अच्छा बॉन्ड होता है बाप बेटी का। तो लेकिन वहाँ पे डब्बा जैसे मुझे ऐसे लगा देखने से कि वो खुश नहीं हुई, या फिर वो बहुत ज़्यादा खुश नहीं हुई, थोड़ा सा उसने लिया, अरे ये आपने बनाया है, ये आपने बनाया है, ऐसे करके जो है उसने पापा से ग्रीटिंग ले लिया।
और अगर मैं बात करूँ कोई और अगर उस टाइम पे होता ना कि इतनी उम्र में उसके पापा ने ग्रीटिंग बनाया और इतना अच्छा लिखा अपनी बेटी के लिए, तो दूसरा इंसान कहीं मेरे को लगता है शायद उसके इमोशंस बाहर आ जाते, कोई और बेटी होती तो। लेकिन डब्बा ऐसी नहीं है। करें मैडम की तो मैडम भी जो है ना थोड़े टाइम के लिए आई थी, लेकिन उनका बेबी बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा था, क्रैंकी हो रहा था, बार बार उसका यही बोलना, वो वहाँ से निकल गई। वो निकल गई, लेकिन जब खाने की बात आई तो भाई इतना सारा खाना था, लेकिन मैडम भी कहाँ अपनी तारीफ़ किए <laughs> बिना या करवाए बिना रह सकती थी। वो जो है घर से पानी पूरी बना के ले आई, सोचो। तो वहाँ पे सारा खाना अलग और उनकी पानी पूरी की तारीफ़ अलग ही हो रही थी। तो एक नेक्स्ट व्लॉग आया जिसमें इन्होंने दिखाया कि भाई हमने जो है क्या दिया है डब्बा को भैया भाभी ने, तो उन्होंने जो है डायमंड का सेट दिया डब्बा को। और डब्बा तो अरे मतलब खुशी का ठिकाना ही नहीं रहा होगा ना उस टाइम पे, आप सब तो जानते ही हैं उसका नेचर। अरे क्या ज़रूरत थी इतना बड़ा गिफ्ट, इतना बड़ा गिफ्ट, चलो अच्छा है मेरे पास तो ये था, अब इसके साथ मैं ये भी डालूंगी, पूरा मेरे पास सब सेट हो गया। मतलब लालच देख रहे हो मन में। लेकिन जब भाभी को देने का टाइम आता है तो एक वो जो है एक सूट पकड़ा देती है हमेशा। क्या मतलब तुम्हारे पास इतने पैसे नहीं है, तुम आ, अगर तुम इतने महंगे महंगे गिफ्ट ले सकते हो तो यार देने का भी तो थोड़ा सा दिल रखो ना, तो दिया भी तो करो भाभी को, क्या हो गया कुछ छोटा मोटा गोल्ड का ही दे दो। लेकिन नहीं, वो हमेशा ही क्या करती है कि सूट वगैरह लेके आती है और वो जो है भाभी को थमा देती है। फिर वहीं पे बात करें फन्नी की, तो फन्नी भी भाग भाग के ऐसे जो है ऊपर मतलब गिर गिर के जो है देख रहा था, अरे क्या दे दिया भाई, क्या दे दिया है, मतलब उसकी तो बल्ले बल्ले हो गई कहीं ना कहीं, है तो देखो उसी का है ना, हस्बैंड वाइफ तो एक ही है, है तो उसका भी। लेकिन उसके बाद जो उन्हें लगा कि यार डब्बा को देंगे फन्नी रह जाएगा, तो चलो इसको भी देते हैं, तो उसके लिए भी जो है ना वो एक ट्रैक सूट ले आए थे, तो वो भी खुश हो गया। और उसके बाद फन्नी के सरप्राइज़ की बारी रह गई थी, जो कि नेक्स्ट व्लॉग में आया था कि फन्नी ने क्या दिया अपनी बीवी को, तो वो दिए एक सेकंड हैंड गाड़ी फॉर्च्यूनर, है ना। लेकिन डब्बा इतनी बिल्कुल भी खुश नहीं थी, क्योंकि वो सोच रही थी कुछ ना कुछ मुझे बहुत अच्छा मिले, शायद शायद न्यू गाड़ी लेके आए, लेकिन नहीं, जो पहले वाली गाड़ी थी उसी को रीसेल करके जो है उसने सेकंड हैंड गाड़ी फॉर्च्यूनर ली थी। तो यहाँ पे जो फन्नी है ना बहुत ज़्यादा कंजूस भी मुझे लगता है कि वो पैसे वैसे ना बचाता है काफ़ी, कहीं भी कुछ देना होता है, खर्चे की बात होती है तो वो हमेशा बोलता है कि नहीं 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 ऐसे खर्चा नहीं करो, यहाँ नहीं करो, वहाँ नहीं करो, तो वो चीज़ उसके अंदर कहीं ना कहीं है। गाड़ी आई थी ना तो भाभी भी कहाँ पीछे रहने वाली थी, तो भाभी भी आई थी और भाभी के जो तेवर थे वो बड़े ही अलग थे। अरे लाओ लाओ मुझे कैमरा दो, मैं पकड़ती हूँ ना, तुम जाओ मैं बनाती हूँ, लाओ मुझे दे दो, ऐसे ऐसे करके जो है पूरा हुआ। लेकिन ना बात करें सब उसकी डब्बा की, तो वो बिल्कुल भी वहाँ पे खुश नहीं थी। तो गाइज़ आप लोगों का क्या कहना है इनके बारे में comment करके ज़रूर बताइएगा। और इन पे अगर रिएक्शन वीडियो चाहिए तो प्लीज़ मुझे comment करना, मैं आगे से रिएक्शन वीडियो बनाया करूँगी इस फैमिली के ऊपर भी। सो बाय बाय, मैं मिलती हूँ आपसे एक न्यू वीडियो में। बाय।